नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में।
आज मैं लेके आई हूँ चाट लवर्स के लिए बहुत ही chatpati चाट की रेसिपी फ्रेंड, जो गुजरात का एक बहुत ही फेमस स्ट्रीट फूड है जिसे ghugra chat कहते हैं। बनाना बहुत ही आसान होता है, खाने में ये काफ़ी टेस्टी और चटपटा होता है। इसे आप इस होली में ज़रूर ट्राई करें, आपके मेहमानों को बहुत पसंद आने वाला है। तो वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं फ्रेंड्स आज की बहुत ही चटपटी सी रेसिपी। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में एक कप मैदा ले लिया है, उसके साथ ही आधी छोटी चम्मच अजवाइन ले लेंगे हाथों से क्रश करके, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है अजवाइन का। साथ ही एक चौथाई चम्मच कलौंजी यानी कि मंगरेला जिसे बोलते हैं वो ले लेंगे और आधी छोटी चम्मच नमक ले लेंगे या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ले लें। एक बड़ा चम्मच यहाँ घी लेंगे इसके मोयन के लिए, घी के जगह आप तेल भी ले सकते हैं। एक कप पानी मैंने साइड रख दिया है इसके आटे को लगाने के लिए, लेकिन आटा लगाने से पहले हम घी और नमक को अच्छे से रब करते हुए आटे में मिला लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी होता है। आप जितना अच्छा से इस घी और नमक को इसमें मिक्स करेंगे उतना ही खस्ता और क्रिस्पी आपका जो है गुजिया जो हम बनाने वाले हैं वो बनके तैयार होगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मुट्ठी बनाने से मुट्ठी बन रही है, यानी कि मोइन परफेक्ट है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका आटा लगा के हम लोग तैयार कर लेंगे। तो ध्यान रखेंगे कि पानी एक साथ ज़्यादा नहीं डालें। और यहाँ आटा फ्रेंड्स लग के तैयार है। इस स्टेज पे हम लोग इसमें एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ध्यान रखें कि इसमें हमने तेल और घी दोनों का यूज़ किया है। आप दोनों जगह तेल ले सकते हैं या फिर दोनों टाइम पे घी ले सकते हैं। आटा यहाँ बिल्कुल परफेक्टली लग गया है, सेमी सॉफ्ट आटा लगाया है। इसको ढक के हम लोग साइड में रख देते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए। जब तक वो रेस्ट कर रहा है हम लोग उसके लिए स्टफिंग बना लेते हैं। तो मैंने गैस पे एक पैन ले लिया है, उस पर दो से तीन छोटे चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म होने पे एक चुटकी हींग डालेंगे और आधी छोटी चम्मच जीरा, और इन दोनों को हम लोग दस से बीस सेकंड के लिए भून लेंगे। जीरा और हींग के भून जा भून जाने पे इसमें हम लोग लेंगे अदरक लहसुन को कद्दूकस करके मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बड़ा चम्मच। इस रेसिपी को मैं बिना प्याज के बना रही हूँ, आप चाहें तो प्याज भी बारीक काट के ले सकते हैं। उसके साथ ही मैंने एक हरी मिर्च को बारीक काट के यहाँ पे ले लिया है। मिर्ची की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा या बढ़ा सकते हैं। इसको हम लोग एक बार मिक्स करेंगे फ्रेंड्स। और इसमें मैं ले रही हूँ दो बड़े चम्मच मटर। तो मटर डालने के बाद एक बार चलाएंगे और इसको थोड़ा ढक देंगे क्योंकि मटर के छींटे काफ़ी आते हैं। तो दस बीस सेकंड के लिए इसको ढक दें और उसके उससे क्या होगा कि मटर भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे और छींटे भी नहीं आएंगे अपने ऊपर। तो यहाँ पे ये मटर थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। अब इस स्टेज पे ना हम लोग आलू डाल लेंगे। तो आलू को मैंने पहले से बॉईल करके छील के मैश करके रख लिया था, इसको यहाँ पे ऐड कर लेंगे। फ्लेम को अभी लो रखेंगे फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे, नहीं तो अदरक लहसुन का पेस्ट जल जाएगा। तो यहाँ पे इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद इसमें हम लोग सारे मसाले ऐड करेंगे।
मसालों में सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला लिया है। और ओ सॉरी, मैंने यहाँ पे नमक लेना भूल गई थी, तो मैं अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ले लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच लगभग नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और आलू को भी हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए अच्छे से इस मसाला को भून लेंगे और पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए तीन से चार मिनट के बाद इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, मसाला लगभग भून चुका है। अब इसमें कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और इसको एक से दो मिनट के लिए और भुनेंगे। तो टोटल पाँच से छः मिनट में ये मसाला बनके तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। तो ये बिल्कुल रेडी है, इसको साइड में रख देते हैं, थोड़ा ये ठंडा हो जाए, नॉर्मल हो जाए, तब तक हम लोग जो आटा लगा के रखे थे वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे आटा भी बिल्कुल तैयार है। पंद्रह से बीस मिनट छोड़ने से क्या होता है, आटा सेट हो जाता है, थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है। इसको एक बार ऐसे और मसल लेंगे हाथों से और इसके पूड़ी के साइज़ का लोई तोड़ के तैयार करेंगे, यानी कि बॉल तोड़ के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे सारे बॉल्स रेडी है फ्रेंड्स। अब इसको रोल कर लेते हैं, यानी कि बेल लेते हैं। तो एक मैंने लोई ले ली है हाथों में, इस तरह से पहले प्लेन कर लेंगे दोनों हथेलियों के बीच में और उसके बाद इसको पूड़ी के शेप में बेल लेंगे। ध्यान रखेंगे कि इसको बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेल लेंगे, मतलब इसकी थिकनेस जो रहेगी वो मीडियम रहेगी, ये देख लीजिए। और सारे गुजिया जो है, जो नमकीन गुजिया हम लोग बनाने वाले हैं या फिर जो घुघरा बनाने वाले हैं, वो सब सारे एक शेप और साइज़ के बने, उसके लिए एक कटोरी या फिर इस तरह का कोई स्टील का ढक्कन आप ले सकते हैं और उससे हम लोग कट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि सारी गुजिया हमारे एक साइज़ की बनेगी। अब जो हमने मसाला बना के रखा था आलू का, उसको बीच में ऐसे रख लेंगे और जैसे गुजिया हम लोग बंद करते हैं उस तरह से ऊपर से ढकते हुए इसको बंद कर लेंगे और उंगली की सहायता से इसके किनारों को अच्छे से प्रेस करते हुए लॉक कर देंगे। ध्यान रखें कि इसको अच्छे से लॉक करें, नहीं तो तेल में फ्राई करते समय खुल सकता है, मसाला बाहर आ सकता है या फिर तेल जो है गुजिया के अंदर घुस सकता है। डबल लॉक कर देंगे इस तरह से फॉक लेके दबाते हुए, इससे क्या होगा कि गुजिया लॉक भी हो जाएगा और एक सुंदर सा डिजाइन भी बन जाएगा। तो दूसरा मैं बना के दिखाती हूँ आपको फटाफट। तो किसी भी कटोरी या ढक्कन से इस तरह से कट कर लेंगे। कट करना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डायरेक्ट बेल के भी बना सकते हैं, लेकिन वही है कि सारे अलग अलग शेप और साइज़ के बनेंगे और कट करने से देखने में ये सुंदर लगेंगे और, और जो देखने में सुंदर लगता है वो खाने में भी अच्छा लगता है। तो आपकी मर्ज़ी है, आप जैसे भी बनाएं, लेकिन बनती बहुत ही क्रिस्पी है और बिल्कुल अलग टेस्ट का बनता है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटी बनती है। तो यहाँ मैंने दो बना लिया है, बाकी सारे इसी तरह से मैंने यहाँ पे बना के तैयार कर लिया और एक कप आटे से पंद्रह गुजिया बनके यहाँ तैयार हुई थी। इसको फ्राई करने के लिए गैस पे मैंने तेल रखा था गर्म होने के लिए, तेल अच्छा गर्म हो गया है और यहाँ पे अब जो है ये घुघरा हम लोग डाल लेंगे फ्राई करने के लिए।
और इसके लिए बहुत ही कम तेल गर्म चाहिए फ्रेंड्स इसको फ्राई करने के लिए। और यहाँ पे मुझे लग रहा था कि तेल थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया तो फ्लेम को मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। और एक साथ आप चार से पाँच जितना भी स्पेस हो कढ़ाई में या फिर जितना तेल हो उतना आप डाल सकते हैं। फ्लेम को लो इसलिए रखेंगे क्योंकि जब भी हम समोसा या कचौड़ी फ्राई करते हैं ना तो मैं हमेशा बताती हूँ कि बिल्कुल कम गर्म होना चाहिए तेल। उससे क्या होता है कि जो ऊपर में इसके बबल्स आ जाते हैं ना कभी-कभी वो नहीं आते हैं और काफ़ी क्रिस्पी और क्रंची बन के तैयार होता है। तो वही टिप्स हम लोग इसमें भी फॉलो करेंगे। और यहाँ पे देखिए तेल का जो टेम्परेचर था ना बिल्कुल नॉर्मल हो गया था। अब मैंने फ्लेम को ऑन करके बिल्कुल लो पे कर दिया है। लो फ्लेम पे हम लोग पाँच से छः मिनट के लिए आराम से इसको फ्राई करेंगे और तब तक जब तक ये सुपर क्रिस्पी और क्रंची ना हो जाए और इसका कलर जो है थोड़ा सा ब्राउन ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए बहुत सुंदर कलर आया है और इसको देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी और क्रंची बना होगा। बिल्कुल। और दूसरे बार का जब हम लोग डालेंगे ना दूसरे बैच का, तब भी फ्लेम को बंद कर देंगे क्योंकि घुघरा को फ्राई करते करते तेल अच्छा खासा गर्म हो जाता है। तो उसके टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए फ्लेम को लो बंद कर दें। और जब हम लोग इस तरह से घुघरा ऐड कर देंगे तो उसको एक बार पलट के और कुछ सेकंड्स के बाद फिर फ्लेम को ऑन करके फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे सारे घुघरा बन के तैयार हैं। और मैंने पहले भी बताया कि एक कप मैदा से पंद्रह घुघरा बन के तैयार हुए थे। तो चलिए अब फटाफट चाट तैयार कर लेते हैं। तो इस जो घुघरा बना के रखा है, यानी कि जो आलू की गुजिया बना के रखी है, उसको हम लोग तोड़ के यहाँ पे रख लेंगे। तो मैंने यहाँ पे चार गुजिया तोड़ के ले रही हूँ। आपको जितना भी सर्व करना हो उसके हिसाब से तोड़ें और चाट बनाएं। तो बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बना था फ्रेंड्स। जो आलू का हिस्सा था वहाँ पे बीच में थोड़ा सॉफ्ट था, बाकी बहुत ही क्रिस्पी था उसके किनारे, या फिर जो गर्मा गर्म गुजिया थे ना वो बहुत ही क्रिस्पी थे। अब यहाँ मैंने प्याज टमाटर काट के रख लिया था, उसको ऐड कर लेंगे। तो चाट में जो जो चीज़ें चाहिए मैं बताती जाती हूँ फ्रेंड्स और बनाती जाती हूँ। प्याज टमाटर के बाद मैंने यहाँ पे दही ली है। दही को अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहे तो एक दो चम्मच चीनी डाल के फेंट लें, लेकिन दही स्मूथ होनी चाहिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे धनिया और पुदीने की चटनी ले ली है, तीखी वाली, उसको यहाँ पे ऐड कर लेंगे। इसके बाद मैंने गुड़ इमली की खट्टी मीठी चटनी ली है और इन दोनों चटनियों की रेसिपीज ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आपको आई बटन में भी मिल जाएगा, एंड स्क्रीन पे भी और मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा लिंक, आप जाके वहाँ देख सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे भुना जीरा पाउडर लिया है, जीरे को भून के पीस के ले लिया है। उसके बाद यहाँ पे काला नमक डाला, उसके बाद चाट मसाला और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा प्याज और टमाटर मैं फिर से डालूंगी, कटा हुआ हरा धनिया डालूंगी। और आप चाट अपने मर्ज़ी से बनाएं, जो चीज़ें ज़्यादा पसंद हो कम पसंद हो उसके अकॉर्डिंग आप इसको आ, सेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ सेव भुजिया, उसको भी ऐड कर लेंगे। और ये हमारा बहुत ही चटपटा और बिल्कुल माउथ वाटरिंग चाट बनके तैयार है फ्रेंड्स। आप अपने फैमिली को, अपने मेहमानों को खिलाओ, वो बिल्कुल इस बार खुश हो जाना है इस त्यौहार में। तो प्लीज़ इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिए। ट्राई करने के बाद यदि आपको पसंद आता है ना तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं इसी तरह के एक अच्छी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, good bye, thank you for watching my all videos. Thank.